राहुल जी, ये जो इस तरह के निर्णय होते हैं ना, इसमें मुझे लगता है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई से ज़्यादा आपको पॉलिटिकल नैरेटिव क्या आप बना पाते हैं और पॉलिटिकली आपको सूट क्या करता है। दो तरह की चीज़ें होती हैं। एक तो ये कि आप जब ये किसी को सस्पेंड नहीं करते हैं, किसी को बर्खास्त नहीं करते हैं, तो उससे ये बात होती है कि उसने भ्रष्टाचार नहीं किया गया है, पॉलिटिकल वेंडेटा की तरफ उस पर उस पर आरोप लगाया गया है। दूसरा नैरेटिव ये बनता है कि आपने जब निकाल दिया तो हम शुचिता के लिए इतने कटिबद्ध हैं कि हमको भनक तक लगी, एक एक छोटी सी सूचना आई और हमने बर्खास्त कर दिया। आप अगर इसको 20 साल पहले, 15 साल पहले की राजनीतिक उसमें लेके जाएं तो अंतर था। अभी अ, प, अ, हमारे राजनीतिक पटल पर दो इस तरह की राजनीति राजनीतिक दल हैं जिनका काम करने का तरीका जो है वो न केवल उनके अपोनेंट्स को नहीं समझ में आता है, जर्नलिस्ट भी कई कई बार बैफल्ड रहते हैं। अब मैं आपको छोटा सा उदाहरण देके समझाने की कोशिश करता हूं। सारे जर्नलिस्ट ने लिखा कि दिल्ली का राज्य, दिल्ली का उपराज्यपाल प्रहलाद पटेल, सॉरी एक प्रफुल्ल पटेल से लेकर के लंबी सूची थी कि ये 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 होंगे, और फाइनली विनय कुमार सक्सेना को बनाया गया, जो राजनीति जिनको न एडमिनिस्ट्रेशन का अनुभव है न बाकी कोई अनुभव है। तो अनप्रेडिक्टेबिलिटी जो है ना आजकल, वैसी ही अनप्रेडिक्टेबिलिटी और अपने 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 डिसीजन से अपो, अपोनेंट्स को हतप्रभ करने का जो एक नया तरीका है, उसमें बीजेपी और आम आदमी पार्टी तू डाल डाल में पात पात वाली रणनीति पर काम कर रहे हैं। तो वो एक इस तरह इस तरह की स्थिति है। अब बीजेपी खुश क्यों नहीं रही, ये आपका जो प्रश्न है, मैं उस प्रश्न पर आता हूं। देखिए, बीजेपी पंजाब के लिए एक दूसरे तरह की, मेरी जो जानकारी है, जो मैं समझ पाया हूं, हालांकि मैं समझ पाया हूं ये आ, मैं कह रहा हूं तो मैं अपना भी माखौल उड़ा रहा हूं, इसलिए कि कोई अभी समझ नहीं पाया है कि कौन सी राजनीति हो रही है, लेकिन फिर भी मैं जो <laughs> समझ पाया हूं, मुझे ये मुझे ये लगता है कि बीजेपी पंजाब में आ, सुनील जाखड़ को जब से ले आई है, उसके बाद वो एक दूसरे तरह के नैरेटिव में काम कर रही है और वो अभी के विधानसभा चुनाव जैसा अपना हश्र नहीं करना चाहती है और 2024 की तैयारियों पर काम कर रही है। अब इस पर उसको चुप रहना लग रहा है कि शायद जो वो चाह रहे थे वो पूरा नहीं हो पाया है, इसलिए वो नाखुश है। लेकिन अब उनके आगे के कदम बताएँगे कि उनका पॉलिटिकल नैरेटिव क्या है।
लेकिन विनोद जी तो ऐसा
राहुल जी आप नंबर दे दीजिए आम आदमी पार्टी को, बीजेपी अपना नंबर क्यों काटेगी जब बीजेपी ये विश्वास इस ये मानती है कि भ्रष्टाचार हुआ ही नहीं है। अगर भ्रष्टाचार होगा तब हम निपटाएँगे ना। अगर आप आरोप लगा रहे हैं, अगर ये आप उनके हिसाब से, बीजेपी के हिसाब से अगर आरोप हैं और वो आरोप गलत हैं, तो भ्रष्टाचार आप किसी आदमी को, किसी व्यक्ति को आप तब हटाइएगा ना जब आपको लगेगा कि उसने भ्रष्टाचार किया हो। लेकिन जब बीजेपी ये मान रही है कि उन भ्रष्टाचार हुआ ही नहीं है, तो वो क्यों हटाएगी और क्या हटाना भी नहीं चाहिए।
ठीक है।
ये उनका, और कम से कम कम से कम अगर आप ये स्वीकार कर लेते हैं कि भ्रष्टाचार हुआ है, तो आपको एक तो नैतिकता के तौर पर हटा दिया जाना चाहिए, और दूसरा ये कि फिर ये जो जो इमेज बनती है, जो जो एक बात कही जा रही है, जो बीजेपी और कहती है कि जब से मोदी जी सत्ता में आए हैं, भ्रष्टाचार दूर दूर तक कहीं नहीं नजर आ रहा है। तो आप आपको पहले उसको प्रूव करना पड़ेगा, आपको उस स्तर तक ले जाना पड़ेगा जहाँ ये लगे कि अब इनके खिलाफ कुछ निर्णय लिए जाने की जरूरत है। जी बीजेपी का जो गेम प्लान होता है ना, वो एक दिन का नहीं होता है। बीजेपी का गेम प्लान दो साल, तीन साल और चार साल पहले होता है। आ, मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, एक नहीं दो उदाहरण देता हूँ। मैं लंबे समय तक सोलह सत्रह साल मैंने BJP as a B report beat reporter cover किया। तो एक उदाहरण से समझाने की कोशिश करता हूँ। तो एक बार राष्ट्रीय कार्यकारिणी, जिसको नेशनल एग्जीक्यूटिव और वो बोलते हैं, वो दिल्ली के एनडीएमसी कन्वेंशन हॉल में हो रही थी। तो हम सारे लोग खड़े थे और बीच में कार्यक्रम का कुछ ब्रेक हुआ तो अमित शाह बाहर आए और वो उस समय महासचिव थे उत्तर प्रदेश के इंचार्ज, और पांच सात रिपोर्टर से उन्होंने बोला बातचीत के उसमें क्रम में कि हम एक ऐसी स्ट्रैटेजी पर काम कर रहे हैं कि कुछ स्टेट में हम हंड्रेड परसेंट जीत सीट जीत लेंगे, जिसमें उन्होंने नाम गिनाए दिल्ली का, गुजरात का, राजस्थान का और एक दो और स्टेट गिनाए और उत्तर प्रदेश के लिए उन्होंने बोला कि हम सत्तर से सत्तर हमारा टारगेट है। तो सामान्यतः रिपोर्टर्स जो होते हैं इस तरह के दावों पर बाहर आकर के हंसते हैं। सारे रिपोर्टर्स बाहर आए और हंसने लगे कि क्या इस तरह का इलॉजिकल बात है, उत्तर प्रदेश में सत्तर सीट और गुजरात में छब्बीस में छब्बीस और मध्य प्रदेश में, अरे राजस्थान में पच्चीस में से पच्चीस, ये कोई बात होती है? दिल्ली में सात की सातों तो दिल्ली में सात तो फिर भी समझ में आता है, इसलिए कि कांग्रेस के पास सातों सीट थी। तो और जब रिजल्ट आया तो सारे लोग चर्चा कर रहे थे कि यार ये क्या है मामला। तो उसी तरह से अभी गुजरात के लिए वो बोल रहे हैं कि हम इस बार सबको सरप्राइज करेंगे। देखिए होगा क्या मैं नहीं जानता, लेकिन वो एक स्ट्रैटेजी पर काम करते हैं। जैसे उन्होंने बंगाल की में स्ट्रेटजी से काम किया, अभी वो तेलंगाना में स्ट्रेटजी पर काम कर रहे हैं। तो अब मैं उत्तर प्रदेश पर आता हूं। तो उत्तर प्रदेश में जो मुलायम सिंह की रणनीति है या आजम खां की क्या रणनीति है, उसमें शिवपाल जी कहाँ फिट हो रहे हैं, ये ये रणनीति एग्जैक्टली किस दिशा में जाएगी और इसका इसका वो क्या है। देखिए, अगर आजम खां और आ, शिवपाल की नाराजगी लगातार बनती रही, ऐसी ही बनी रही और 2024 के चुनाव तक ब, बन, बन, ऐसी ही बनी रही, तो ये कंफ्यूजन वोटर्स पर जाएगा और इस कंफ्यूजन का सबसे बड़ा बेनिफिशियरी कौन होगा? तो ये निश्चित तौर पर कई कई बार कोई आदमी आपके साथ ना भी हो, लेकिन अगर वो तटस्थ हो तो उसके चुनाव परिणाम आप पर आते हैं, आपको फायदा करते हैं। और इसके बहुत सारे उदाहरण हैं, बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं कि कुछ लोग तटस्थ अगर हो जाते हैं तो उसका चुनाव परिणाम आपके पक्ष में आता है। लड़ाई जब होती है, लड़ाई में आप वॉर की बात करें, वॉर में अगर कोई सेनानी तटस्थ हो जाता है तो जिस जिसके साथ उसका होना चाहिए, अगर उसके उसमें तटस्थ है तो उसके खिलाफ परिणाम जाता है। तो मुझे लगता है कि अगर ये तटस्थ भी होते हैं, जिस तरह की नजदीकी शिवपाल की भाजपा के साथ है, वो अगर अपने बेटे की सीट और अपनी सीट के को लेकर के कुछ समझौता कर लेते हैं, आजम खां और आजम खां के बेटे की सीट को लेकर के कुछ समझौता कर लेते हैं और कुछ इस तरह की मनस्थिति बनती है, तो जो बीजेपी अभी टारगेट कर रही है कि 2024 में उत्तर प्रदेश में उसको 75 सीटें चाहिए, तो मुझे आ, मेरा अपना जो मानना है कि ये उसी तरह की कुछ रणनीति पर काम कर रहे हैं, लेकिन ये अभी सारा एजम्पशन, प्रिजम्पशन और गेस है, कंजेक्चर है। लेक, लेकिन आ, मेरा मेरी जितनी समझ अब तक बीजेपी को लेकर के बन पाई है सत्रह अठारह सालों में, और अभी पिछले आठ सालों में जो एक नया शिफ्ट हुआ है जिसको मोदी पॉलिटिक्स कहते हैं, मोदी नॉमिक्स तो अलग है, एक मोदी पॉलिटिक्स भी है, उसमें मुझे लगता है कि कुछ नई दिशा में उत्तर प्रदेश की राजनीति जा रही है।
हम्म।
हालांकि इसमें एक चीज मैं और कहना चाहूंगा, बीजेपी में भी उत्तर प्रदेश में कई सारे मत हैं। जी।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ News Nasha.